अजेद देवगन की भोला फिल्म का ट्रेलर आज दोस्तों रिलीज हो चुका है लोग इस फिल्म के ट्रेलर का बोहत ही टाइम से इंतजार कर रहे थे खेर ट्रेलर दोस्तो आज रिलीज हो चुका है ट्रेलर दो मिनट 34 से खेंका है जो देखने में काफी मज़ेदार लगा अगर दोस्तों हम ट्रेलर की बात करें तो पहले जब फिल्म का टीजर रिलीज किया गया था उसी से मिलता जुलता ट्रेलर भी है इसमें अलग से कुछ ही सीन डाले गया है बाकी पूरा ही सेम है अब दोस्तों टीजर और ट्रेलर में एक ही सीन रखने का कारण ये है कि ताकि फिल्म के बारे में ज्यादा लोगों को पता न चले कि फिल्म में क्या होने वाला है बाकी अभी के टाइम में ट्रिलर को काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है और जब से ही फिल्म का ट्रिलर आया है तब से ही पूरे सोशल मीडिया पर भोला फिल्म के बारे में ही सर्चा हो रही है बाकी बात करे हम दोस्तों फिल्म के बारे में तो भोला फिल्म हमें 30 मार्च को देखने को मिलने वाली है फिल्म में मुख्य भूमिका में नजर आने वाले है अजेद देवगन तबू अमला पॉल जैसे और भी बड़े एक्टर बाकी दोस्तों हम बात करें फिल्म के क्रेज के बारे में तो आपको पता होगा भोला फिल्म साउथ की फिल्म के थीता रिमेक है और ये फिल्म रिमेक होने के बावजूद भी लोग इसका जो रहो से वेट कर रहे है आपको पता हुगा अजेद देवगन की इस से पहले भी एक फिल्म आई थी जो की एक रीमेक फिल्म थी फिर भी वो लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई और फिल्म ने लगभग 200 करोड की कमाई की थी और अभी इस फिल्म को लेकर भी वैसा ही क्रेज देखने को मिल रहा है तो ये फिल्म भी मेरे हिसाब से काफी अच्छी कमाई करने वाली है बाकी आपकी इसके बारे में क्या राय है हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं